हेलो दोस्तों, welcome back to our channel Chem Affinity. So दोस्तों, delhi university ने अपना जो पीजी एडमिशन का जो फॉर्म वो रिलीज कर चुका है, ठीक है, उनका रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुका है, तो उनके बारे में हम डिटेल डिस्कशन करेंगे। बट आगे बढ़ने से पहले अगर इस चैनल पे हम नए हों तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना। तो दोस्तों, हमने जो पीजी एडमिशन है, जितने भी पीजी एडमिशन होंगे, जैसे कि हमारा du हो गया, बीएचयू हो गया, एसीयू हो गया, सीयूसीटी हो गया, जामिया हो गया, ठीक है, एएमयू हो गया, पीयू हो गया, जेएनयू हो गया, आईसीएस हो गया, जादवपुर यूनिवर्सिटी हो गया, कलकत्ता यूनिवर्सिटी हो गया, जितने भी एमएससी एंट्रांसेस होंगे उनके बारे में हम डिटेल डिस्कशन करेंगे। और उनके बारे में जब, जब से फॉर्म निकलेगा, ठीक है, उनके बारे में शुरू से लेके एंड तक हम आपको पहले इंफॉर्मेशन देंगे, ठीक है। तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, ये जो यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली है, delhi university ने जो अपना पोस्ट ग्रेजुएट एंट्रेंस का फॉर्म निकला है, तो आप जब इनका वेबसाइट पे आओगे तब आप देखोगे कि इनका जो फॉर्म फिलिंग स्टार्ट कर दिया है, सिक्स अप्रैल से इनका फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो चुका है। आप यहाँ पर देख सकते हैं सिक्स अप्रैल से इनका फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो चुका है और इनका जो एंड डेट है ये आप देख सकते हैं फिफ्टीन मई है, ठीक है। जो इनका एप्लीकेशन का रजिस्ट्रेशन का जो एंड डेट है ये एक्सटेंड भी कर दिया जाता है, ठीक है, हर साल इनका एक्सटेंशन कर दिया जाता है। बट मैं आप सभी से यही रिक्वेस्ट करूंगा कि आप फिफ्टीन मई के अंदर ही, ठीक है, आप अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर दीजिएगा। तो रजिस्ट्रेशन के जो बारे में फुल डिस्कशन, ठीक है, कितने फीस लगेंगे, क्या क्या एग्जाम सिटीज होंगे, तो इनके बारे में हम डिटेल डिस्कशन करेंगे, ठीक है। तो वीडियो के एंड तक जरूर देखना। तो दोस्तों, अगर आपकी फॉर्म फिलिंग करने में, ठीक है, आपका पे रजिस्ट्रेशन करने में अगर कोई दिक्कत आती है तो यहाँ पर delhi university ने दो हेल्पलाइन नंबर और ईमेल आईडी प्रोवाइड कर दिया है, आप यहाँ पर इनको कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, ठीक है। मैं इस ईमेल आईडी और जो मोबाइल नंबर है इनका मतलब लिंक भी मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वहां से जाकर आप देख लेना। इनका जो रजिस्ट्रेशन का लिंक है वो भी मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वहां से जाकर आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, ठीक है। अब मैं आपको बताऊंगी कि रजिस्ट्रेशन करने की फीस कितनी लगेंगी। सो दोस्तों, जो S C S T P W D students है उनके लिए थ्री हंड्रेड रुपीज फीस लगेंगे और जो post graduate diploma in cyber security and law में करना चाहते हैं उनके लिए ढाई हजार रुपया लगेंगे, ठीक है। और जो जनरल कैटेगरी, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए साढ़े सात सौ रुपया लगेंगे पीजी एडमिशन के फॉर्म फिलअप करने के लिए, रजिस्ट्रेशन करने के लिए, ठीक है। और टू थाउजेंड रुपीज लगेंगे post graduate diploma in cyber security and law इनमें करने के लिए, ठीक है। तो आप सभी जानते हैं कि delhi university मतलब जो एडमिशन्स लेता है पीजी एडमिशन्स वो टू टाइप्स के लेता है, first merit based, second entrance based. उनका जो duet जो एंट्रेंस होता है उनके बेसिस पे 50% स्टूडेंट्स आता है एडमिशन लेता है, और 50% स्टूडेंट्स अपना जो ग्रेजुएशन का जो मेरिट्स है, जो सीजीपीए है या फिर जो परसेंटेज पाया है उनके बेसिस पे होता है, ठीक है। तो आप इन दोनों में से किसी एक में अप्लाई कर सकते हैं। जब आप रजिस्ट्रेशन करोगे तब आपको ये शो करेगा कि आप मेरिट बेस्ड एडमिशन लेना चाहोगे या फिर एंट्रेंस बेस्ड, ठीक है। तो आप ये गौर कीजिएगा कि अगर आपकी ग्रेजुएशन में मार्क्स बहुत ही अच्छा है, ठीक है, 90% से अबव या फिर 95% से मतलब आसपास है, तो आप मेरिट बेस्ड पे सिलेक्ट कर सकते हैं, अदरवाइज आप एंट्रेंस एंट्रेंस दे के एडमिशन लीजिएगा, ठीक है। और इनका जो एंट्रेंस होता है ये बहुत ही हार्ड नहीं होता। मैं बेसिकली केमिस्ट्री स्टूडेंट के लिए बोल रहा हूँ। इनका जो केमिस्ट्री का एग्जाम होता है, अगर आप प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन देखोगे तो बहुत ही ईजी क्वेश्चन आता है, बहुत ही कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो ये अब अब हम बात करेंगे कुछ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, कुछ एसेंशियल क्राइटेरिया के बारे में, ठीक है। तो ये एनटीए आपको कंडक्ट करवाया जा रहा है और आपकी जो एग्जाम सिटीज है ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, 24 आपकी एग्जाम सिटीज दे रखा है, ठीक है। आप अगर आपकी जो होम है उनके आसपास या फिर आप जिस इंस्टीट्यूशन में पढ़ रहे हैं उस इंस्टीट्यूशन के आसपास इतने इन 24 सेंटर में से जो सेंटर पास है आप वो सिलेक्ट कर दीजिएगा। और आप जल्दी फॉर्म फिलिंग करिएगा, क्योंकि अगर कुछ देर होती है तो आपकी जो एग्जाम सिटीज है वो आप सेकेंड प्रेफरेंस या फिर थर्ड प्रेफरेंस में चला जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों आपका जो मतलब एग्जामिनेशन होगा ये कंप्यूटर बेस्ड होगा टोटली, और ये आपका टू आवर्स होगा, ठीक है। यहाँ पर पूरे क्वेश्चन एमसीक्यू होंगे, मल्टीपल चॉइसेस होंगे, और आप देख सकते हैं यहाँ पर जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस होंगे ये आप देख सकते हैं 50 होंगे या फिर 100। केमिस्ट्री के लिए 100 क्वेश्चंस होता है, ठीक है। और हर क्वेश्चंस 4 मार्क्स का होता है, टोटल 400 मार्क्स का आपको एग्जाम होगा, ठीक है। और आपकी नेगेटिव मार्किंग माइनस वन होगी, ठीक है। हर आपकी जो इंग्लिश में आपकी क्वेश्चन होगी, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो जो मेरिट बेस्ड एडमिशन लेना चाहेगा उनके बारे में ये आपकी सीजीपीए है, ठीक है। ये सब यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर बहुत सारा जो पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम्स है उनका वो आप देख सकते हैं, आरवी, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं आप बहुत सारा प्रोग्राम्स दिया हुआ है, ठीक है। Biochemistry, biophysics, electronic science, education, genetics, ठीक है, microbiology, plant, computer science, mathematics, ठीक है, chemistry, environmental studies, geology, बहुत सारा डिपार्टमेंट है, ठीक है। ये डिपार्टमेंट्स इस पीडीएफ को मैं वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वहां से जाकर आप देख लेना। तो आप सभी से मैं यही रिक्वेस्ट करूंगा कि आप जाइए, अपना रजिस्ट्रेशन तुरंत कीजिए, ठीक है। और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना। ऐसे ही हम फर्दर अपडेट्स du के लिए या फिर BHU, JNU, Jamia, HCU, जितने भी एमएससी एंट्रेंसेस होंगे, जितने भी पीजी एडमिशन के फॉर्म निकलेंगे, ठीक है, उनके अपडेट्स हम आपको पहले देंगे, तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।